चोटी चोटी कहानियां, सिखातीं, बड़ी बड़ी बातें आजकी कहानी चौदरी सरक्षी है साट्मी कठ्षा के सिख्षक थे, हिंदी पढ़ाते थे पढ़ाने की बड़ी रूची, छात्रों का बहुत जाधा द्याल इसलिए एक्सपुक पढ़ाते-पढ़ाते प्रस्न भी पूछा करते थे, एक बार उन्होंने बच्चों से प्रस्न पूछा, बच्चों ये तो बताओ कि गधे और मनुश्य में क्या अंतर होता है। बच्चों ने जवाब देना शुरू किया, सारीरिक रचना अलग होती है, बुद्धी अलग होती है, काम अलग होते है, बोजन अलग होता है, वगेरा वगेरा वगेरा. उसी समय सुरेश खड़ा हुआ, सुरेश वर्ग का सबसे अच्छा विद्यार थी, और सुरेश ने कहा, सर, मैं एक बहुत बड़ा अंतर बताता हूँ. चौद्री सर ने कहा, सुरेश ने कहा, सर, मनुश्य और गदे में सबसे बड़ा फर्क है, हम मनुश्य को गदा कहेकर बुला सकते हैं, लेकिन गदे को मनुश्य कहेकर नहीं बुला सकते हैं। चौद्री सर बड़े खुश हुए, और बोले, बच्चों, सुरेश ने जो फर्क बताया, उससे हम सीखते हैं, कि हम यदि गलत काम करेंगे, हम यदि नहीं पहेंगे, नहीं सीखेंगे, तो जीवन में घदे जैसा हो जाएंगे, और लोग हमें घदा कहेकर बुलाएंगे। लेकिन हमारे पास एक विखल्प है, अच्छा काम करने का, सीखने का, अच्छे मनुष्य बनने का, ताकि कोई भी हमारी तुल्णा गदे से नहीं कर सके। 365 कहानियों के इस दौर में, अगली कहानी में हम फिर मिलते हैं नई कहानी, नई सोच, नई सीख, तब तक के लिए धनिवाद, टैंक यू, नमस्ते